हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Supriya Kitchen TV पे। आज हम एक नया रेसिपी बनाने जा रहे हैं। देखिए, मैं यहाँ पे आज गुलाब जामुन बनाने जा रही हूँ। देखिए, मैंने यहाँ पे एमटीआर का एक पैकेट लिया हुआ है और इसे कैसे बनाना है इसका सब कुछ पीछे लिखा हुआ है, आप उसे पढ़कर आप बना सकते हैं। देखिए, यहाँ पे बहुत ही आसान है इसे बनाना। चलिए अब इसे कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे पैकेट कट कर लेती हूँ पहले से। देखिए, अच्छे से इसे कट कर लेंगे और इसके अंदर का जो आटा है उसे एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए, कुछ भी डालने का आपको ज़रूरत ही नहीं, सिर्फ उन्हें ऑलरेडी बना के हुए दे दिया होता है। देखिए, इसको निकाल कर इसे बाउल में डाल लेते हैं। देखिए, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बनाने में आसान है। थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं आप, चाहे तो इसमें दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं पानी का जगह। इसके एक अच्छे सा डोई बना लेते, सॉफ्ट सा डोई, बहुत ही सॉफ्ट है। देखिए, आटा बहुत सिंपल तरीके से आप बना सकते हैं। देखिए, अच्छे से हमारा जो डोई है वो बन के रेडी हो चुका है। इसको पाँच मिनट के लिए अच्छे से ढक ढक लेते हैं ताकि जो आटा है वो अच्छा सा स्मूथ हो सके। देखिए, इसे साइड में रख लेते हैं, तब तक के लिए हम चाशनी बना लेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पे एक कप जो है चीनी लिया हुआ है, उसी कप से मैंने यहाँ पे एक कप जो है पानी भी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप जितना पानी लेंगे, चीनी लेंगे उतना पानी लेना है आपको। चलिए, मैंने यहाँ पे चाशनी के लिए रेडी कर रही हूँ। गैस को ऑन कर लेती हूँ, अच्छे से इसे चाशनी पका लेती हूँ। बिल्कुल तार नहीं बनाना है आपको, थोड़ा सा चिपचिपा हो गया है तो अच्छे सा बढ़िया सा हमारा जो चीनी है वो पिघल चुका है। इसमें थोड़ा सा हम इलायची डालेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पे इलायची को थोड़ा सा जो छिलका है निकाल कर इसमें डाल रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे फूड कलर डाल रही हूँ। फूड कलर ऑप्शनल है, आप चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपको पसंद नहीं है तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। देखिए, चाशनी को अच्छे से उबाल आने देना होगा आपको, अच्छे से पका लीजिए चाशनी को बहुत ही बढ़िया तरीके से। देखिए, कितना बढ़िया सा हमारा जो चाशनी है वो बन के रेडी हो रहा है। देखिए, कितना अच्छा सा उबाल भी आ रहा है। इसका थोड़ा सा चिपचिपापन निकलना चाहिए। देखिए, चिपचिपापन आएगा तो तभी हमारा जो चाशनी है वो एकदम परफेक्ट बन चुका हुआ है। चलिए, चाशनी तब तक के लिए पकेगा, हम तो आटा देख लेते क्या हुआ है। देखिए, कितना अच्छा सा जो डो है सॉफ्ट हो चुका है। थोड़ा सा इसको मसल लीजिए हाथ को घी या तेल लगाकर। चलिए इसे दूसरी का निकाल लेते हैं। देखिए, कितना अच्छा सा हमारा जो आटा है सॉफ्ट हो चुका है। हाथ को अच्छे से धो लीजिए और थोड़ा सा घी या तेल लगाकर गुलाब जामुन बनाने के रेडी कर लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे राउंड शेप दे रही हूँ, आप चाहे तो लंबे या कैसे आपको पसंद है वैसे आप बना सकते हैं। देखिए, कितना अच्छा सा सॉफ्ट सा हमारा जो जामुन है बन के रेडी हो रहा है। चलिए, सभी को ऐसे ही बना लेते हैं सेम प्रोसेस में। आप छोटे या बड़े भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप, मैं तो कहती हूँ यहाँ पे छोटे बॉल से बना लीजिए ताकि जब हम फ्राई करेंगे तब भी फूलेंगे और जब हम चाशनी में डालेंगे तभी और भी फूलेंगे, इसलिए आपको छोटे से बॉल बनाने होगा इसके। देखिए, मैंने यहाँ पे सभी अच्छे से बना रही हूँ। देखिए, आप ऐसे भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे दोनों तरीके आपको बता रही हूँ कैसे बनाना है। देखिए, आप ऐसे लंबे स्लाई साइज़ में भी बना सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। चलिए, अब अच्छे से सभी जो आटा है बना लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे दोनों भी अच्छे से बना लिए हैं, एक लंबा है और एक राउंड शेप में दिया है। देखिए, कितना अच्छा सा सॉफ्ट और स्मूथ लग रहा है ना। चलिए, अब इसे तेल में फ्राई कर लेते हैं जामुन को। देखिए, मैंने यहाँ पे तेल गर्म होने के लिए रखा हुआ है, तेल गर्म हो चुका है। चलिए, अब इसमें एक एक करके बॉल्स डाल लेते हैं।
गैस को आप ज़्यादा हाई मत रखिए, नहीं तो जो ऊपर का भाग जो है अच्छे फ्राई हो जाएगा और अंदर से वैसे ही कच्चा रहेगा, इसलिए आपको मीडियम रखकर अच्छे से इसको फ्राई करना होगा जामुन को। देखिए इधर चाशनी भी हमारा जो है गैस पर मैंने यहाँ पे मीडियम आंच पर रखा हुआ है, थोड़ा सा गर्म है। चलिए अब इसे सॉरी बॉल को अच्छे से डाल के इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं मीडियम आंच पर। देखिए अच्छे से इसको हिलाते रहना होगा आपको, ज़्यादा मत हिला लीजिए। देखिए कितना अच्छा सा कलर भी आ चुका है। चलिए वैसे ही पट लगे इसमें चाशनी में डाल लेते हैं बढ़िया तरीके से। देखिए चाशनी ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए चाशनी, नहीं तो जो बॉल से फट सकते हैं जो जामुन है, इसलिए आपको ज़्यादा गर्म भी नहीं रहना चाहिए और ना ज़्यादा ठंडा भी होना चाहिए चाशनी। आप मीडियम रख कर इसके जो जामुन है इसके अंदर डाल लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे सभी जामुन को अच्छे से फ्राई करके चाशनी में डाल चुकी हूँ। देखिए चाशनी कितना अच्छा सा जो जामुन है उसके अंदर जा रहा है। देखिए कितना फूल भी रहा है, बड़े भी हो रहा है। देखिए चलिए पाँच मिनट इसको रखने के बाद देखिए मैंने यहाँ पे पाँच मिनट रखा था, कितने अच्छे से जो हमारे जामुन है फूल चुके हैं और चाशनी भी कितना अच्छे से ऑब्जर्व हो चुके हैं। देखिए अंदर से बहुत ही बढ़िया और बहुत ही सिंपल तरीके से आप जल्दी से बना सकते हैं, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। सिर्फ दस मिनट में आप गुलाब जामुन बना के घर पे खिला सकते हैं। अगर मेहमान आए हैं क्या, अगर आपके घर में फंक्शन है वगैरह है तो देखिए अंदर से भी कितना सा सॉफ्ट और अच्छा सा हमारा जो गुलाब जामुन है वो बन के रेडी हो चुका है। देखिए अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको कोई रेसिपी चाहिए तो वो भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी को नमस्कार।